हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू लेट्स टाप आज का अमारा टॉपिक है जन्रल नोट्स पार फैबरिकेशन आप प्रेशर वेसल का पार्ट त्री है जिसमें हम इसके आगे के पॉइंट कंटीनू करेंगे जो आमने पिछले वीडियो में किया था सबसे पहले लेखते हैं वेनेवर स्पार्ट रेडियोग्राफ पेसिफाई उन्द ड्राइंग इस मिनिमूम तेन परसेंट रेडियोग्राफी ओप लांजुट्यूडनल एंड सर्कम्परेंशियल सीम जॉइंट एंड फुल रेडियोग्राफी ओप टी जॉइंट्स यानिकि 10 परसेंट रेडियोगराफी लेना होथा और जो की जॉइंट्स होता हैं वेक्षल में वो फुल रेडियोगराफ लेना होता है यह सपार्ट-ègूर्णीक होता है और इसी तरह से में इससे अपने ट्राइंग में और फैबरिकेशन करते वक्ष फॉलो करना होता है नेच्च अगर हमारा welded pipe हमाँ plate से बनाने वाले है तो उस case में क्या होता है weld seam in a nozzle fabricated from the plate shall be 100% radiograph अगर हम अपना nozzle का नेक seamless pipe का नहीं ही use कर रहे है तो उस case में अगर हम अपना plate से nozzle leg fabricate कर रहे है तो उस case में जो उसका longitudinal joint होता है वो 100% radiograph करना पड़ता है अगर radiographic requirement है pressure vessel अगर use stamps है तो next point देखते है descend shall be generally made from single plate जो हमारा descend हो generally single plate से ही बनाना चाहिए अगर maximum कोशिश करना चाहिए single plate से बने अगर नहीं कर सकते हैं तो उसके लिए क्या करना है आगर देखते है last side descend may be fabricated by joining of plates this joint shall be 100% radiograph after forming joint location and detail indicated on fabrication drawing and T joints are to be avoided यहने कि जो हमारा descend है वो हमें किसी भी case में maximum कोशिश करना है कि हमारा single plate में ही बने अगर कोई बड़ा descend है जिसको हम एक plate single plate में नहीं बना सकते हैं तो उस case में हमें plate joint करना पड़ता है और जो भी हम joint रखेंगे उस joint को हमें 100% radiograph करना पड़ता है forming के बाद हमें उस joint का 100% radiography लेना है और joint का location जो भी है वो हमें drawing में दिया रहता है कि इसका joint का location का रखना है और हमें इस तरह से ध्यान रखना है कि हमारा descend में जो joint है वो T joint वहाँ पे नहीं आए यह हमें ध्यान में रखना इसी तरह से इसके joints लेना है D chain के blank plate के लिए next देखते हैं internal coil, suction heater and external limpid coil shall be separately hydrotested when main vessel is not under hydrotest यह जब भी हमें internal coil, suction heater and external limpid coil को hydrotest करना है तो उसको separately test करना है जबके हमारे main vessel में कोई pressure हमने नहीं दिया हो उस case में इसको अलग से test करना है और हमारा जो अंदर का main body है उसको अलग से करना है तो इससी तरह इस point में discuss किया है next देखते है all man whole cover or blind branches weighing more than 30 kg shall be provided with davids and hinges यानि जो हमारा man whole cover और blind branches है जिसका वजन 30 kg से ज़्यादा है उसको हमने carry करने के लिए वहाँ पे davids और hinges देना चाहिए ताकि वही से उसका उठा के side भी कर सकते है खोल सकते है आसानी से खोल सकते है यह इस वीडियो में हमने पूरा इसके जंदल नोट्स जो भी fabrication को pressure vessel के वह उस वीडियो में discuss की है उम्मीरे आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए थैंकि वर रोचिंग